Very good morning students, online classes में आप सभी का स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप और आपका परिवार घर पे बिल्कुल स्वस्थ व सुरक्षित होंगे। और ऑनलाइन क्लासेस की सीरीज़ में आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ Geography. Geography में आज का हमारा चैप्टर है जल संसाधन। चैप्टर शुरू करने से पहले मैं आपको जल के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य बताता हूँ। सबसे पहले, हमारी पृथ्वी का तीन चौथाई भाग पानी से ढका हुआ है, परंतु क्या आप जानते हैं इसका निन्यानवे प्रतिशत पानी पिया नहीं जा सकता और पीने योग्य पानी पृथ्वी पर मात्र एक प्रतिशत ही है। दूसरा, वैज्ञानिकों द्वारा पानी को यूनिवर्सल सॉल्वेंट भी कहा जाता है क्योंकि पानी में अधिकांश पदार्थों को घोला जा सकता है। तीसरा, विश्व का नब्बे प्रतिशत ताज़ा पानी अंटार्कटिका में पाया जाता है और जल को जब जमाया जाता है तो यह अपने घनत्व का नौ प्रतिशत तक फैल जाता है और इसी वजह से जो बर्फ़ है वो पानी में तैरती है। दुनिया का बीस प्रतिशत साफ जल मात्र एक झील समेटे हुए है जिसका नाम बैकाल झील है और यह झील रूस में है। पृथ्वी पर महासागरों में सबसे अधिक जल प्रशांत महासागर में है और एक स्वस्थ इंसान का लगभग सत्तर प्रतिशत शरीर जल से बना होता है। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इस समय पृथ्वी पर लगभग 200 करोड़ लोग दूषित पानी पीकर अपना जीवन जी रहे हैं। और यदि हमारे शरीर में एक प्रतिशत पानी की कमी हो जाए तो हमें प्यास लगती है और जब यह कमी दस प्रतिशत तक हो जाती है तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति की मौत हो जाती है। शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। और अंत में यही है, जल ही जीवन है और हमें जल को ऐसे व्यर्थ नहीं करना चाहिए, हमें उसका सही प्रयोग करना चाहिए जिससे कि आने वाली पीढ़ियाँ भी इसका प्रयोग कर सके। और इस समय दूषित जल का पूरी दुनिया में भारी संकट छाया हुआ है। और इसके बाद देखते हैं हम हमारे इस चैप्टर के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। जैसे कि एक प्रश्न ये है, यह कहा जाता है कि भारत में जल संसाधनों में तेजी से कमी आ रही है। जल संसाधनों की कमी के लिए उत्तरदायी कारकों की विवेचना कीजिए। यानी जिस वजह से जल संसाधनों में कमी आ रही है, उनके किस वजह से वो कमी आ रही है, उनके जो कारक है उनके बारे में बताना। तो इसका जो उत्तर है वो क्या होगा, देखते हैं अभी। जल एक आधारभूत प्राकृतिक संसाधन है, यानी सबसे पहले तो जल एक आधारभूत प्राकृतिक संसाधन है।
जल के बिना पृथ्वी पर जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती, लेकिन जल पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। जल संसाधनों की कमी में इसका अत्यधिक उपयोग, प्रदूषण और कुप्रबंध महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। जल का कोई अन्य विकल्प भी नहीं है, अतः जल एक अनिवार्य किंतु सीमित संसाधन है। तेजी से बढ़ती जनसंख्या के कारण भारत में जल संसाधनों में कमी आ रही है। इसमें यह बताया गया है, वैसे तो हमारी पृथ्वी पे काफ़ी जल है, लेकिन उसमें से जो स्वच्छ यानी जो पीने योग्य जो जल है या फिर वह जल जो कि कृषि में प्रयोग में लाया जा सकता है, उसके संसाधन या फिर उसके साधन सीमित है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। पंजाब, हरियाणा और तमिलनाडु राज्यों में सबसे अधिक भौम जल विकास के लिए कौन से कारक उत्तरदायी हैं? तो इसका उत्तर होगा, भौम जल वितरण पर अनेक कारकों का प्रभाव पड़ता है, जैसे चट्टानों की संरचना, धरातल तथा जलापूर्ति की मात्रा आदि। पंजाब तथा हरियाणा में भौम जल की अधिकता के कारण यहाँ कोमल एवं प्रवेश्य चट्टानें पाई जाती है, जिनसे वर्षा एवं बाढ़ का जल रिस रिस कर भौम जल का रूप ले लेता है। तमिलनाडु राज्य का आकार बड़ा होना भौम जल विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगला क्वेश्चन है, देश में कुल उपयोग किए गए जल में कृषि क्षेत्र का हिस्सा कम होने की संभावना क्यों है? तो इसका उत्तर होगा, देश में कुल उपयोग किए गए जल का उपयोग भविष्य में विकास के साथ साथ औद्योगिक और घरेलू सेक्टरों में जल का उपयोग बढ़ाने की संभावना के कारण कृषि क्षेत्र का हिस्सा कम होने की संभावना। अगला क्वेश्चन, लोगों पर संदूषित जल या फिर गंदे जल के उपभोग के क्या संभव प्रभाव हो सकते हैं? यानी अगर लोग गंदा जल पिएंगे तो उससे क्या हो सकता है? प्रदूषित जल के उपभोग से पेट की बीमारियां बढ़ती है। इससे न केवल मनुष्यों को खतरा है बल्कि जलीय जीव जंतुओं का जीवन भी संकट में है। प्रदूषित जल के कारण कई संक्रामक रोग जैसे हैजा, पीलिया, अतिसार आदि हो जाते हैं। आज के लिए इतना ही। अगर इसमें से आपको कुछ कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.